C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का चौदहवां अध्याय, कितना बड़ा, कितना भारी। अब पेज एक सौ सत्तासी। सारिका रंगीन कंचे, सिक्के, रबर आदि चीज़ों को इकट्ठा करती है। उसने एक गिलास में पानी लेकर पानी के ऊपर स्तर पर शून्य का निशान लगाया। अगर मैं पाँच कंचे इस गिलास में डाल दूँ तो Andaza लगाओ पानी का स्तर क्या होगा। मुझे लगता है पानी का स्तर इतना होगा। यहाँ दो बच्चे हैं जो कि पानी का स्तर चेक कर रहे हैं। उसने पाँच कंचे डाले और पानी के नए स्तर पर फिर निशान लगा दिया। ओ, तुमने कैसे Andaza लगाया? क्या तुम्हें कंचे का Aaytan पता है? मैंने सिर्फ़ Andaza लगाया कि कंचों ने पानी को कितना ऊपर उठाया होगा। तुम Aaytan कैसे पता लगाते हो? हर कंचा पानी को थोड़ा सा ऊपर उठा देता है, क्योंकि कंचा कुछ जगह लेता है। यही उसका Aaytan है। बच्चों को ठोस पदार्थों के Aaytan की तुलना अंदाजे से और अनौपचारिक माप के आधार पर करने के लिए अधिक अभ्यास की ज़रूरत है। औपचारिक Aaytan मापने के तरीकों से पहले उन्हें कंचों, सिक्कों, माचिस की डिब्बियों इत्यादि का उपयोग करके Aaytan की समझ पैदा करने के लिए उत्साहित करें। पेज 188 आपका Mapak Glass. अब तुम Andaza लगाओ, क्या तुम्हें लगता है कि पाँच रुपए के दस सिक्कों का Aaytan दस कंचों से Zyada होगा? नीचे लिखी चीज़ों के Aaytan का Andaza लगाओ। एक बॉल लगभग खाली जगह कंचों के Barabar होगी। एक रबर लगभग खाली जगह कंचों के Barabar होगी। एक नींबू लगभग खाली जगह कंचों के Barabar होगा। एक पेंसिल लगभग खाली जगह कंचों के Barabar होगी। एक आलू लगभग खाली जगह कंचों के Barabar होगा। पैंतीस कंचों की मदद से अपना Mapak Glass खुद तैयार करो। एक गिलास लो और उस पर शून्य का निशान लगाओ। फिर उसमें पाँच कंचे डालकर पाँच एम का निशान लगाओ। उसमें फिर पाँच कंचे और डालो और पानी के नए स्तर पर दस एम लिखो। इसी प्रकार पंद्रह एम, बीस एम, पच्चीस एम, तीस एम और पैंतीस एम के निशान लगाओ। अब हर चीज़ को अपने बनाए हुए Mapak Glass में डालो और अपने अंदाजे को जांचो। इसी तरह और चीज़ों जैसे बॉल, पत्थर आदि से भी करो और तालिका पूरी करो। यहाँ कुछ बच्चे, Glass और एक तालिका दी गई है।
माचिस की डिब्बी तो तैरती है, इसका Aaytan कैसे पता लगाएँ? इसको रेत या कीलों से भर के देखें।
यहाँ एक तालिका है जिसमें चीज़ का नाम और उसका Aaytan यानी कितने कंचे आपको लिखना है।
इन सब गतिविधियों का उद्देश्य छात्रों को परिभाषाएँ याद करवाना नहीं है, बल्कि साधारण उदाहरणों से और खुद करके Aaytan की समझ विकसित करना है। निशान लगाने की गतिविधि में कागज़ की पट्टी भी चिपकाई जा सकती है, ताकि छात्र उस पर पेन या पेंसिल से निशान लगा सकें। एक सौ नवासी। किसका Aaytan Zyada है? यहाँ दो बच्चे दिखाए गए हैं। क्या तुम छह कंचों का Aaytan एमएल में बता सकते हो? हाँ, अगर हम एक Mapak बोतल बना लें तो। कक्षा चार में तुमने 250 ml मापने की एक बोतल बनाई थी। क्या तुम ऐसी Mapak बोतल बनाने के तरीके सोच सकते हो जो 10 ml, 20 ml, 30 ml खाली जगह 60 ml माप सके? अपने दोस्तों से चर्चा करो। तारिक और मौली ने अपनी अपनी Mapak बोतल बनाई। तारिक के पास एक पुराना इंजेक्शन सीरिंज पड़ा था। उसने इंजेक्शन से अपनी Mapak बोतल बनाई। मौली ने दवाई की एक खाली बोतल का उपयोग किया। मैंने इंजेक्शन सिरिंज में एक बार में पाँच एमएल पानी भरा। बोतल में 10 एमएल निशान लगाने के लिए इससे दो बार पानी बोतल में डाला। मैंने 10 एमएल माप की एक खाली दवाई की बोतल से अपनी Mapak बोतल बनाई है। मौली ने पाँच रुपए के सिक्कों का Aaytan पता लगाने के लिए अपनी Mapak बोतल का उपयोग किया। उसने पता लगाया कि पाँच रुपए के नौ सिक्के दस एमएल पानी हटाते हैं। तुम भी पाँच रुपए के नौ सिक्कों का उपयोग अपनी Mapak बोतल बनाने के लिए कर सकते हो।
कोशिश करके देखो।
अपनी Mapak बोतल से पता करो। क छह कंचों का Aaytan कितना है? खाली जगह एमएल पेज 190 ख सोलह एक रुपए के सिक्कों का Aaytan क्या होगा? खाली जगह एमएल। अब इन्हें मन ही मन हल करो। ग चौबीस कंचों का Aaytan खाली जगह एमएल होगा। घ बत्तीस एक रुपए के सिक्कों का Aaytan खाली जगह एमएल होगा। अंग मौली ने पाँच रुपए के कुछ सिक्के Mapak बोतल में डाले। उसे कितने सिक्के डालने होंगे? अगर तीस एमएल पानी ऊपर उठता है तो खाली जगह, अगर साठ एमएल पानी ऊपर उठता है तो खाली जगह। पहले Andaza लगाओ और फिर अपनी Mapak बोतल की मदद से कुछ और चीज़ों के Aaytan का पता लगाओ।
यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें लिखा है।
चीज़ Aaytan एमएल में।
सोचो, पानी के अंदर जाने पर तुम्हारा शरीर कितना पानी हटाएगा? ये एक मक्खी कह रही है। कितने समा सकते हैं? यहाँ एक बच्ची दिखाई गई है। यह एक घन है जिसकी हर भुजा एक Centimeter है। तुम्हारी गणित का जादू किताब एक Centimeter ऊंची है, तो Andaza लगाओ कि कितने एक Centimeter के घन मिलाकर तुम्हारी गणित की किताब जितनी जगह घेरेंगे। Mapak बोतल बनाने के लिए छात्रों को बड़े मुख वाली एवं आर पार दिखने वाली बोतलों का उपयोग करने को कहें ताकि अच्छी तरह निशान लगाए जा सकें। इस कार्य का मुख्य उद्देश्य छात्रों के नापने की क्षमताओं को विकसित करना है और यह छात्रों को गणित की कक्षा में विभिन्न उपकरणों को बनाना और संभालना सिखाता है। पेज एक सौ इक्यानवे। अरे, मेरी गणित का जादू किताब लगभग खाली जगह Centimeter लंबी है, तो खाली जगह Centimeter घन इसकी लंबाई में फिट हो जाएंगे। और यह लगभग खाली जगह Centimeter चौड़ी है, तो इसकी चौड़ाई में खाली जगह घन आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर खाली जगह Centimeter घन इस गणित किताब पर फिट हो जाएंगे। अब अगर इन सारे घनों को एक कतार में लगाया जाए तो वह कतार कितनी लंबी होगी? खाली जगह Centimeter. अभ्यास का समय एक। पांच गणित का जादू किताबों से एक मंच बनाया गया है। इस मंच का Aaytan खाली जगह Centimeter घनों के Barabar है। दो। इन चीजों के Aaytan का Centimeter घनों में Andaza लगाओ। एक माचिस की डिब्बी का Aaytan लगभग खाली जगह घन Centimeter होता है। एक ज्यामितीय बॉक्स का Aaytan लगभग खाली जगह घन Centimeter होगा। एक रबर का Aaytan लगभग खाली जगह घन Centimeter होगा। तुम अपने अनुमान को कैसे जांचोगे? चर्चा करो। माचिस की डिब्बियों का खेल। तनु माचिस के डिब्बों से एक मंच बना रही है। वह पहले चौदह माचिस की डिब्बियां इस तरह लगाकर एक परत तैयार करती है। गतिविधि कितनी चीजें आएंगी कि बच्चों को एक Centimeter घन के आकार की समझ होनी चाहिए। विभिन्न आकृतियों के Aaytan पता करने के लिए अध्यापक कुछ Centimeter घन बना सकते हैं और माचिस की डिब्बियों से अलग-अलग मॉडल बनवा सकते हैं। तनु का मंच या मोहन का मॉडल ऐसे उदाहरण हैं जिनमें बच्चे Aaytan को डिब्बियों में मापते हैं, जिसको बाद में घन Centimeter में बदला जा सकता है। पेज एक सौ बानवे।
वह चार ऐसी परतें बनाती है और उसका मंच कुछ इस तरह दिखता है। उसने यह मंच बनाने के लिए कितनी माचिस की डिब्बियों का प्रयोग किया? खाली जगह। एक माचिस की डिब्बी का Aaytan 10 Centimeter घनों के बराबर है तो इस मंच का Aaytan खाली जगह Centimeter घनों के बराबर है। अगर ये सारे Ghan एक कतार में रख दिए जाएं तो वह कतार कितनी लंबी होगी? खाली जगह Centimeter. किसका Aaytan Zyada है, तुम्हारी गणित का जादू किताब का या तनु के इस मंच का? अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक ही Maap की बहुत सारी खाली माचिस की डिब्बियों को इकट्ठा करो, उनके किनारों को नापो और यहाँ लिखो। मेरी माचिस की डिब्बी खाली जगह Centimeter चौड़ी है। यह खाली जगह Centimeter लंबी है। यह खाली जगह Centimeter ऊंची है। छप्पन माचिस की डिब्बियों का उपयोग करके अलग-अलग ऊंचाई के मंच बनाओ। इस तालिका को भरो। यहाँ एक तालिका दी गई है और माचिस की डिब्बी भी दी गई है। कितना ऊंचा है यह? कितना लंबा है यह? कितना Chaura है यह? मंच एक, खाली जगह। मंच दो, मंच तीन। हर मंच का Aaytan खाली जगह माचिस की डिब्बियों के बराबर है। अपने बनाए हुए मंचों के गहरे चित्र बनाओ। पेज एक सौ तिरानवे। अभ्यास का समय। मोहन ने अपनी माचिस की डिब्बियों को इस तरह लगाया। कितनी माचिस की डिब्बियों का प्रयोग कर उसने यह बनाया? इसका Aaytan माचिस की डिब्बियों में कितना होगा? खाली जगह, माचिस की डिब्बियां। यहाँ माचिस की डिब्बियों से एक आकृति बनाई गई है। खाली माचिस की डिब्बियों को इकट्ठा करो। इन्हें एक मजेदार ढंग से लगाओ। उसका गहरा चित्र बनाओ। कागज का Ghan बनाना। आनन और उसके मित्र कागज से Ghan बना रहे हैं। वह 19.5 Centimeter का वर्ग कागज की शीट से काटते हैं। वह इसी तरह के छह एक जैसे वर्गाकार कागज काटते हैं। इन चित्रों को देखते हुए अपना कागज का Ghan बनाओ।
इन चित्रों को समझते हुए अपना कागज का Ghan बनाओ। यहाँ कागज का Ghan बनाना सिखाया गया है।
एक, इस तरह की रेखा बनाने के लिए कागज को चार बराबर भागों में मोड़ो। दो, ऊपर बाएं कोने को और उसके सामने वाले कोने को इस तरह मोड़ो। तीन, ऊपर और नीचे के किनारों को मोड़ो ताकि वह बीच की रेखा से मिलें। ऑप्शन, ताकि वे बीच की रेखा से मिलें। अब पी को मोड़ो। चार, ताकि कागज इस तरह दिखे। क्यू, पी।
पाँच। इसी तरह क्यू कोने को भी मोड़ो, कागज़ कुछ ऐसा दिखेगा। क्यू, पी, छह। पी कोने को उठाओ और उसे मुड़े हुए कागज़ के नीचे इस तरह दबाओ। एक जैसी इकाइयों, यूनिट्स का प्रयोग कर बराबर Aaytan की अलग-अलग आकृतियाँ बनाएँ, जैसे ईंटें या माचिस की डिब्बियाँ। मंच के किनारों को नापने के लिए लंबाई को सन्निकटन करके Centimeter तक नापें। पेज एक सौ चौरानवे। सात। क्यू कोने के साथ भी यही करो। कागज़ अब कुछ इस तरह दिखेगा। आठ। कागज़ को पलटो और उसे मोड़ो ताकि उस पर इस तरह के मोड़ के निशान आ जाएँ। नौ। हर एक छात्र इसी तरह एक ऐसा Tukda बनाएगा। छह बच्चे ऐसे छह टुकड़े बनाएँगे और सभी टुकड़ों को एक के अंदर एक जोड़कर एक Ghan बनेगा। ध्यान दें, 19.5 Centimeter भुजा वाले वर्गाकार कागज़ से शुरू करें। दूसरे कदम में सभी को बाईं ओर के कोने को मोड़कर शुरू करना है। एक, क, तुम्हारे Ghan का Kinara कितना Lamba है? खाली जगह। ख, कितने Centimeter Ghan उसकी लंबाई है? खाली जगह। चौड़ाई है? खाली जगह। ऊंचाई है? खाली जगह। ग, थिम्पू के प्रश्नों के उत्तर दो। यहाँ एक बच्चा कुछ प्रश्न पूछ रहा है। मेज पर पहली परत बनाने के लिए मुझे कितने Centimeter घनों का इस्तेमाल करना होगा? कागजी Ghan जितना बड़ा मंच बनाने के लिए मुझे कितने Centimeter घनों की ज़रूरत होगी? थिम्पू, पूरा घर बनाने के लिए ऐसी कितनी परतें मुझे बनानी पड़ेंगी? घ, कुल उपयोग में लाए गए Centimeter Ghan होंगे बराबर खाली जगह। अंग, कागजी Ghan का Aaytan खाली जगह Centimeter घनों के बराबर है। यदि हम 19.5 Centimeter भुजा वाले वर्गाकार कागज़ से शुरू करें तो हमें 7 Centimeter भुजा वाला Ghan मिलेगा। पेज एक सौ पचानवे। दो, आनन ने एक बड़ा Ghan बनाया जिसकी भुजा की लंबाई तुम्हारे कागज़ के Ghan की लंबाई से दुगनी थी। तुम्हारे बने कितने कागज़ के Ghan इस बड़े Ghan के अंदर आएँगे? अपनी कक्षा में बनाए गए सभी घनों को इकट्ठा करके बड़ा Ghan बनाने की कोशिश करो। घनों को डिब्बों में डालें। ऑप्शन, घनों को डिब्बों में डालें। गणेश और डिंगा 4000 Centimeter घनों को बक्सों में पैक करना चाहते हैं। घनों को एक स्कूल में भेजा जाना है। तीन अलग-अलग तरह के बक्से पैकिंग के लिए मिले हुए हैं।
अ 20 Centimeter 10 Centimeter 6 Centimeter. ब 11 Centimeter 11 Centimeter 10 Centimeter. स 15 Centimeter 9 Centimeter 10 Centimeter. यहाँ दो बच्चे बात कर रहे हैं। क्या हम चार हज़ार Ghan इन तीन बक्सों में सही से पैक कर पाएँगे? मुझे लगता है हमें एक और बक्से की ज़रूरत होगी। मुझे लगता है कि इन तीन बक्सों में इन चार हज़ार घनों के लिए बहुत जगह है। अ बक्से पर ध्यान दो। पहली परत में हम 20 गुणा दस बराबर 200 Ghan लगा सकते हैं और 200 Ghan की छह परतों को पैक किया जा सकता है। तो बॉक्स अ में हम 200 गुणा छः बराबर 1200 घनों को लगा सकते हैं। गणेश, तुम्हारा क्या Andaza है? कौन सा सही है? गणेश और डिंगा घनों को पैक करने से पहले कैसे अपने अंदाजों की जांच कर सकते हैं? अपने दोस्तों से चर्चा करो। पेज एक सौ छियानवे। गणेश के तरीके से पता लगाओ, बॉक्स ब में कितने घनों को लगाया जा सकता है? खाली जगह। बॉक्स स में कितने घनों को लगाया जा सकता है? खाली जगह। तो कुल मिलाकर तीनों बक्सों में कितने Ghan आ सकते हैं? खाली जगह। कौन सा पाइप बड़ा? कुछ पुराने पोस्टकार्ड इकट्ठे करो। तुम 14 Centimeter गुणा 9 Centimeter नाप के मोटे कागज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। पोस्टकार्ड की चौड़ाई की तरफ़ से उसे मोड़ो जिससे कि पाइप एक बन सके। इसके जोड़ को टेप से जोड़ो। एक दूसरा पोस्टकार्ड लो और उसे पाइप दो बनाने के लिए लंबाई की तरफ़ से मोड़ो। Andaza लगाओ कि दोनों पाइपों में से कौन से पाइप में Zyada रेत आएगी। अपने अंदाजे को चेक करने के लिए रेत भर के देखो। क्या तुम्हारा Andaza सही था? चर्चा करो। अब यही सब नीचे दिखाए गए पाइपों के साथ दोहराओ। एक, दो, तीन, चार। तिकोने आकार का पाइप तीन बनाने के लिए पोस्टकार्ड पर दो रेखाएँ चित्र के अनुसार बनाओ। रेखाओं पर कागज़ को मोड़ो। आखिरी किनारे को टेप से जोड़ो। अब एक वर्गाकार पाइप चार बनाओ। पता करो कि किस पाइप में सबसे Zyada रेत भरी जा सकती है। तो किस पाइप का Aaytan सबसे Zyada है? बच्चों को धागे से की गई गतिविधि, पृष्ठ 155 को याद कराएँ, जिसमें यह पता लगा था कि एक परिमाप की सभी आकृतियों में से वृत्त का क्षेत्रफल सबसे अधिक था। यहाँ एक कागज़ के क्षेत्रफल वाली ऐसी आकृति ढूंढनी है जिसका Aaytan सबसे अधिक हो। पेज एक सौ सत्तानवे।
गंगोत्री की यात्रा। कक्षा 11 के छात्र गंगोत्री यात्रा पर जा रहे हैं। उन्हें छह दिन के लिए अपना सामान रखना है और यह ध्यान रखना है कि बैग हल्का रहे। साथ ही सामान ऐसा हो जो बहुत Zyada जगह न घेरे। इसलिए वे ऐसा सामान ढूंढेंगे जिसका Aaytan और वज़न दोनों ही कम हो। आखिरकार उन्हें ही तो यह सामान ढोकर पहाड़ पर ले जाना होगा। यह करने के लिए उन्होंने टमाटर और प्याज तक को भी सुखा लिया। जब उनके अंदर के पानी को सुखाया जाता है तो एक किलो प्याज या टमाटर सौ Gram रह जाते हैं। हर एक छात्र को एक दिन में नीचे लिखे भोजन की ज़रूरत पड़ेगी।
यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें लिखा है।
चावल सौ Gram, आटा सौ Gram, दाल चावल और आटे के भार का एक बटा तीन, तेल पचास Gram, चीनी पचास Gram, दूध का पाउडर चालीस Gram, चाय, दलिया और गर्म दूध के लिए। चाय लगभग दस Gram, दलिया चालीस Gram, नमक पाँच Gram, सूखे प्याज दस Gram, सूखे टमाटर दस Gram. यहाँ गंगोत्री का चित्र है और कुछ बच्चे भी दिखाए गए हैं। पेज एक सौ अट्ठानवे। क। छह दिन के लिए हर छात्र को चाहिए चावल और आटा खाली जगह Gram, दालें खाली जगह Gram, सूखे प्याज खाली जगह Gram. ख। छह दिन तक दस लोगों के लिए कितना ताज़ा टमाटर सुखाना चाहिए? ग। हर एक छात्र के बैग में भोजन का कुल वज़न छह दिन के लिए कितना है? चींटी कह रही है, एक Gram Zyada वज़न भी यात्रा को मुश्किल बना देगा। Andaza लगाओ, हम में से कितनी एक साथ तोलने पर एक Gram वज़न के Barabar होंगी? लगभग सौ। मैं कितना भारी हूँ। क्या तुम्हें अपनी पिछली किताब की वह कहानी याद है कि वेदिका की बेटी ने हाथी का वज़न कैसे पता लगाया? गणित का जादू, कक्षा चार, पृष्ठ एक सौ तैंतालीस। यहाँ एक हाथी, मछली और व्यक्ति दिखाए गए हैं। ये हाथी कह रहा है, धरती पर सबसे भारी जानवर के वज़न का अनुमान लगा सकते हो। मैं सबसे भारी नहीं हूँ, मेरा वज़न तो केवल पाँच हज़ार Kilogram है।
वह नीली वेल है जो समुद्र के अंदर रहती है। उसका वज़न मुझसे पैंतीस गुना Zyada है तो उसका वज़न कितने हज़ार किलो होगा? एक सौ निन्यानवे। Andaza लगाओ तुम्हारे जैसे कितने बच्चों का वज़न मिलाकर एक पाँच हज़ार किलो के हाथी के Barabar होगा। हाथी का बच्चा जब पैदा होता है, तब उसका वज़न लगभग नब्बे किलो होता है। जब तुम पैदा हुए, तब तुम्हारा वज़न कितना था? पता करो, पैदा होने पर हाथी के बच्चे का वज़न तुम्हारे वज़न से कितने गुना Zyada था? अगर एक जवान हाथी एक दिन में 136 किलो भोजन खाता है तो एक महीने में लगभग खाली जगह Kilogram भोजन खाएगा। Andaza लगाओ, एक साल में वह कितना भोजन खाएगा? शाहिद ने बैंक को बचाया। यहाँ एक बैंक का दृश्य है, सिक्के दिखाए गए हैं और कुछ व्यक्ति दिखाए गए हैं। शाहिद एक बैंक में काम करता है, वह नकदी के काउंटर पर बैठता है। जब कभी उसके पास Zyada सिक्के हो जाते हैं, वह उन्हें गिनता नहीं, बल्कि तोलता है। तोलना कितना आसान है। एक पाँच रुपए के सिक्के का वज़न नौ Gram है। मुझे बोरी का वज़न बताओ, तुम्हें सिक्कों की Sankhya बता दूँगा। क्या तुम हाथ में लेकर बता सकते हो कि कौन सा सिक्का सबसे भारी है? मेरे पाँच रुपए के सिक्कों वाले बैग का वज़न नौ किलो है तो इसमें कितने सिक्के होंगे? एक किलो Barabar एक हज़ार Gram तो नौ किलो का मतलब है नौ हज़ार Gram. अगर एक सिक्के का वज़न नौ Gram है और बैग का वज़न नौ हज़ार Gram है तो नौ हज़ार भाग नौ Barabar खाली जगह सिक्के हैं। है ना आसान? पाँच रुपए के सिक्के वाले बोरे में कितने सिक्के होंगे अगर उसका वज़न क अठारह किलो हो, खाली जगह ख चौवन किलो हो, ग चार हज़ार पाँच सौ Gram हो, घ दो किलो दो सौ पचास Gram हो, अंग एक किलो एक सौ पच्चीस Gram हो। दो हज़ार दो सौ पचास Gram को दो किलो और दो सौ पचास Gram भी लिख सकते हैं। बता सकते हो क्यों? ये बात एक चींटी कह रही है। दो रुपए के एक सिक्के का वज़न छह Gram है। दो रुपए के सिक्के वाली बोरी का वज़न कितना होगा अगर उसमें क दो हज़ार दो सौ सिक्के हैं, खाली जगह, किलो, खाली जगह, Gram. ख तीन हज़ार सिक्के हैं, खाली जगह, किलो, खाली जगह, Gram. अगर एक रुपए के सौ सिक्कों का वज़न चार सौ पिचासी Gram है तो दस हज़ार सिक्कों का वज़न कितना होगा? खाली जगह, किलो, खाली जगह, Gram.
अपनी आँखें बंद करके क्या तुम बता सकते हो कि सौ रुपए का नोट भारी होगा या पचास रुपए का नोट? यह बताना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन शाहिद जो देख नहीं सकता, इसे छूकर पहचानने की अच्छी क्षमता रखता है। एक बार शाहिद ने महसूस किया कि नोटों का एक बंडल जो बैंक में आया है, वह कुछ अलग और Zyada भारी है। उसने मैनेजर से जांचने को कहा। और लोगों ने भी देखा, पर उन्हें कोई समस्या नज़र नहीं आई। उसने ज़ोर दिया तो मशीन मंगवाई गई। उससे पता चला कि नोट नकली थे, असली नहीं। ओह शाहिद, तुमने बैंक को बचा लिया, सबने कहा। पता लगाओ और चर्चा करो। जो लोग देख नहीं सकते, वे अलग-अलग नोटों और सिक्कों को कैसे पहचानते हैं? इशारा, बीस, पचास, सौ, पाँच सौ, खाली जगह, रुपयों के नोटों पर त्रिभुज, वर्ग, वृत्त, आयत, खाली जगह आदि आकृति ढूंढो
और उसे छूकर समझो।
एक सौ रुपए का नोट असली है या नकली? यह जांचने के लिए हमें किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए? कोई नोट असली है या नकली, इस पर चर्चा करते समय कई बातों पर ध्यान दिया जा सकता है, जैसे नोट का साइज़, कागज़ व छपाई की गुणवत्ता, अंक लिखने का तरीका इत्यादि। नोट पर बना गांधी जी का जल चिन्ह, सुरक्षा धागे पर लिखा भारत और आरबीआई इसलिए होते हैं ताकि नकली नोट छापा न जा सके। पेज 201। कोण, कैंची करे काम। ऑप्शन, कैंची करे काम। यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं अलग-अलग रंगों में। 30 डिग्री, 60 डिग्री, 45 डिग्री। ऑप्शन, 30 अंश, 60 अंश, 45 अंश। मिठाई का डिब्बा गहरी लाइन के साथ साथ काटो। इस आकृति को मोटे कागज़ पर चिपकाओ। पृष्ठ 126 पर दिखाया गया मिठाई का डिब्बा पाने के लिए इसे बिंदु वाली रेखाओं पर मोड़ो। यहाँ एक डिब्बा बनाना सिखाया गया है। इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का चौदहवां और अंतिम अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी।
तकनीकी नियंत्रण बैटलैंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास संघवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.